नमस्कार दोस्तों, उनतीस अगस्त 2022 के rpsc only के डेली करंट अफेयर्स वीडियो में आपका हार्दिक स्वागत है। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के करंट अफ़ेयर्स वीडियो की। दोस्तों सबसे पहले हम जिस न्यूज़ पे डिस्कस करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो संबंधित है Rajasthan social and performance audit authority के गठन से। दोस्तों राजस्थान सरकार के जो मंत्रिमंडल है, कैबिनेट की मीटिंग हुई, उसमें डिसीजन लिया गया कि राजस्थान सरकार की जो जन कल्याणकारी योजनाएं हैं उनमें सार्वजनिक जवाबदेही सुनिश्चित करने के लिए, उनमें ट्रांसपेरेंसी लाने के लिए, उनमें जन सहभागिता लाने के लिए और जो है जन संतुष्टि को सुनिश्चित करने के लिए राजस्थान में एक अथॉरिटी का गठन किया जाएगा जिसका नाम होगा Rajasthan social and performance audit authority. इस अथॉरिटी का काम होगा राजस्थान सरकार की जो योजनाएं हैं, राजस्थान सरकार की जो योजनाएं हैं उन योजनाओं का धरातल पर कैसे उनका क्रियान्वयन हो रहा है उसको सुनिश्चित करना और उसकी ऑडिटिंग करना। तो ये जो अथॉरिटी के बारे में आपको पता होना चाहिए, इसका नाम क्या है, Rajasthan social and performance audit authority. आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगले जो न्यूज है वो भी इंपॉर्टेंट है, वो भी मंत्रिमंडल के प्रेस नोट से संबंधित है। वो संबंधित है राजस्थान हस्तशिल्प नीति 2022। दोस्तों जो राजस्थान में हस्तशिल्प नीति 2022 को जारी कर दिया गया है, कैबिनेट ने इसका अनुमोदन कर दिया है। दोस्तों ये जो नीति आ जाएगी उससे राजस्थान में रोजगार के अवसर बढ़ेंगे, जो विलुप्त हो रही हस्तकलाएं हैं उनको एक तरह से पुनर्जीवन मिलेगा। और इस हस्तशिल्प नीति के तहत दिसंबर जो माह में राष्ट्रीय स्तर के हस्तशिल्प सप्ताह का आयोजन होगा और जिसमें जो हस्तशिल्प कार्य होते हैं उनको पुरस्कृत किया जाएगा। इसके अलावा ई मार्केटिंग की जाएगी, हस्तशिल्प की का ब्रांड निर्मित किया जाएगा। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट कंटेंट है कि जो हस्तशिल्प की राज्य स्तरीय मॉनिटरिंग कमेटी के जो अध्यक्ष होंगे वो होंगे उद्योग एवं वाणिज्य मंत्री, राजस्थान सरकार के उद्योग एवं वाणिज्यिक मंत्री राज्य स्तरीय मॉनिटरिंग कमेटी के अध्यक्ष होंगे। तो यहाँ से अच्छे सवाल बन सकते हैं कि राजस्थान हस्तशिल्प नीति 2022 का उद्देश्य क्या है, या फिर राजस्थान हस्तशिल्प नीति कब जारी की गई, 2020, 2021, 2022। तो सन याद रखना है, 2022 में जारी की गई। और ऑब्जेक्टिव क्या रहेंगे कि भाई रोजगार के अवसर बढ़ाना, विलुप्त हो रही हस्तकलाओं को पुनर्जीवित करना, और इसके तहत क्या क्या कार्य किए जाएंगे। इसके तहत क्या जाएगा, दिसंबर में हस्तशिल्प सप्ताह का आयोजन होगा। इसके अलावा जो ई मार्केटिंग की जाएगी, ब्रांड मतलब बनाया जाएगा हस्तशिल्प को। इसके अलावा जो एक मॉनिटरिंग कमेटी होगी राज्य स्तर पे, उसके अध्यक्ष हैं उद्योग और वाणिज्य मंत्री राजस्थान सरकार होंगे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पे भी जो है वो सीएम प्रेस नोट से संबंधित करंट अफेयर्स हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों चिकित्सा महाविद्यालय जो भरतपुर है उसका नामकरण बदल के अब कर दिया गया है श्री जगन्नाथ पहाड़िया चिकित्सा महाविद्यालय। तो पूछा जा सकता है हाल ही में किस महाविद्यालय या किस चिकित्सा महाविद्यालय का नाम बदल कर श्री जगन्नाथ पहाड़िया चिकित्सा महाविद्यालय कर दिया गया, तो वो हो जाएगा भरतपुर चिकित्सा महाविद्यालय। दोस्तों जो जगन्नाथ पहाड़िया थे वो राजस्थान के प्रथम अनुसूचित जनजाति के नेता थे जो राजस्थान के मुख्यमंत्री रहे। इसके अलावा वे बिहार और हरियाणा राज्य के राज्यपाल भी रहे। तो थोड़ा सा हमारे स्टैटिक जीके का पोर्शन भी कवर हो जाता है। अगली जो न्यूज है दोस्तों वो भी इंपॉर्टेंट है, वो समझते हैं पैलेस ऑन व्हील से। दोस्तों राजस्थान सरकार के कैबिनेट ने डिसीजन लिया कि पैलेस ऑन व्हील्स का संचालन वापस से शुरू होगा और इसे अब ओ एन एम यानी कि ऑपरेट एंड मेंटेन मेंटेनेंस, इस मॉडल पे संचालित किया जाएगा, यानी संचालन करो और उसका रखरखाव करो, इस मॉडल पे इसका संचालन किया जाएगा। तो एग्जाम में सवाल बन सकता है कि हाल ही में किस ट्रेन का संचालन ओ एन एम मॉडल पर करने का निर्णय लिया गया कैबिनेट के द्वारा, तो पैलेस ऑन व्हील्स। इतना ही हमें इस चीज़ से ध्यान रखना है। और इसका जो स्वामित्व रहेगा वो किसके पास रहेगा, तो इसका स्वामित्व आर टी डी सी जो है उसके पास इसका स्वामित्व रहेगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पे भी इंपॉर्टेंट न्यूज है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं, छात्र संघ चुनाव से संबंधित है दोस्तों। राजस्थान में 26 अगस्त को छात्र संघ चुनाव संपन्न हुए थे और 27 अगस्त को उनका रिजल्ट आया। तो यहाँ पे कुछ एक, कई बार एग्जाम में सवाल पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर पेपर में, तो थोड़ा सा देख लेते हैं। जो निर्मल चौधरी हैं उन्होंने राजस्थान यूनिवर्सिटी जयपुर से जीत हासिल की, निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में उन्होंने जीत हासिल की। जयनारायण व्यास यूनिवर्सिटी जोधपुर है, वहाँ से अरविंद सिंह भाटी जो हैं वो एस एफ आई से विजय रहे। जनरली सवाल पूछे जाते हैं जयपुर से, सॉरी राजस्थान यूनिवर्सिटी से और जोधपुर यूनिवर्सिटी से, जयनारायण व्यास यूनिवर्सिटी से। तो इनके बारे में थोड़ा सा निर्मल चौधरी अरविंद सिंह भाटी के बारे में ज़्यादा जानकारी होनी चाहिए। बाकी कोटा विश्वविद्यालय से विजय रहे Ajay Pareta, M L S U Mohanlal Sukhadia university Udaipur से विजय रहे कुलदीप सिंह, और जो हैं महाराजा गंगा सिंह विश्वविद्यालय हैं बीकानेर, वहाँ से विजय रहे लोकेंद्र सिंह, और महर्षि दयानंद सरस्वती अजमेर विश्वविद्यालय से विजय रहे महिपाल गोदारा। तो कौन कौन कहाँ से जीता है थोड़ा सा हमें जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि कई बार इनमें से मैच द फॉलोइंग करके या डायरेक्ट पुटअप सवाल बन सकता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि आज से राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेलों की शुरुआत हो रही है। उनतीस अगस्त इनकी शुरुआत होगी खेल दिवस से और पाँच अक्टूबर तक ये गेम चलेंगे। पहले ग्राम पंचायत स्तर पर इनका आयोजन होगा, फिर ब्लॉक लेवल पे, जिला लेवल पे, स्टेट लेवल पे इनका जो है आयोजन होगा। तो राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेलों में कुछ छः गेम्स खेले जाएंगे, जिसमें जो गेम है आप सभी को मैंने पहले भी बता रखे हैं, वापस बता रहा हूँ। इसमें टेनिस बॉल क्रिकेट होगा, हॉकी होगा, कबड्डी होगा, खो खो होगा, शूटिंग बॉल होगा और वॉलीबॉल होगा। लेकिन इन खेलों में दो गेम ऐसे हैं, शूटिंग बॉल जिसमें केवल पुरुष ही पार्टिसिपेट कर सकते हैं और खो खो जिसमें केवल महिलाएं हैं वही पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अब राजीव गांधी ओलंपिक खेलों का क्या कहते हैं, मोटिवेशन, क्या मोटिव क्या है, इनका ऑब्जेक्टिव क्या है, तो वो इनका ऑब्जेक्टिव है राजस्थान में खेल संस्कृति को बढ़ावा देना, राजस्थान के युवाओं को जो है खेलों से जोड़ना ताकि वो आ, उनमें नशे की जो प्रवृत्ति बढ़ रही है उस नशे की प्रवृत्ति से वो इधर आ जाएं, खेलों की ओर बढ़े। दूसरा जो आप कह सकते हैं कि जब खेलों का आयोजन होता है तो उसमें आयोजन में भी काफ़ी संसाधन लगते हैं, तो इससे जो ग्रामीण अर्थव्यवस्था है उसको भी एक तरह से बूस्ट मिलता है। तो ये सब जो चीज़ें हैं वो इस राजीव गांधी ओलंपिक खेलों का ऑब्जेक्टिव है। तो, तो इसके बारे में थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेलों का क्या ऑब्जेक्टिव है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगली जो न्यूज है वह समझते हैं महिला समानता दिवस से, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। राजस्थान में दोस्तों 26 अगस्त को जिस दिन छात्र संघ चुनाव हो रहे थे उसी दिन को महिला समानता दिवस के रूप में मनाया गया और इसकी जो थीम थी इस बार की वो थी celebrating women's right to vote. तो समानता महिला समानता दिवस कब मनाया गया? 26 अगस्त को। थीम क्या थी इस वर्ष की? Celebrating women's right to vote, ये हमें पता होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगली जो न्यूज है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, वो समझते हैं D R D O जो defence and research development organisation है डीआरडीओ, उसके अध्यक्ष बनाए गए हैं समीर वी कामत को नया अध्यक्ष। किन की जगह बनाए गए हैं? सतीश रेड्डी को। सतीश रेड्डी को अब रक्षा मंत्रालय का, रक्षा मंत्री का वैज्ञानिक सलाहकार भी बनाया गया है। तो डीआरडीओ को हाल ही में अध्यक्ष किसे बनाया गया? समीर वी कामत को। किसकी जगह बनाया गया? सतीश रेड्डी को। इंपॉर्टेंट कंटेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला न्यूज है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है अगली न्यूज, ये समझते हैं जोधपुर से। दोस्तों जोधपुर में राजस्थान सिविल सेवा अपील प्राधिकरण की स्थायी पीठ बनाने का फैसला लिया गया है। तो कहाँ पे लिया गया राजस्थान सिविल सेवा अपील प्राधिकरण की स्थायी पीठ बनाने का फैसला? जोधपुर में, पता होना चाहिए। अगली न्यूज पे आते हैं दोस्तों, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये संबंधित है अंडर 18 एशियाई वॉलीबॉल टूर्नामेंट से कहाँ पे आयोजित किया गया? ईरान की राजधानी तेहरान में। भारत का परफॉर्मेंस कैसा रहा? भारत ने इसमें तीसरा स्थान हासिल किया और ब्रॉन्ज मेडल जो है वो जीता अंडर 18 एशियाई वॉलीबॉल टूर्नामेंट। अगली जो न्यूज है दोस्तों वो समझते हैं उत्तर प्रदेश से। दोस्तों उत्तर प्रदेश में भारत का पहला नाइट सफारी पार्क स्थापित किया जाएगा। कहाँ पे स्थापित किया जाएगा? उत्तर प्रदेश के लखनऊ में किया जाएगा, अभी तक किया नहीं गया है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगली जो न्यूज है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये समझते हैं होमी जहांगीर भाभा कैंसर हॉस्पिटल से। तो इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया। ये हॉस्पिटल कहाँ स्थित है? मोहाली में स्थित है। होमी जहांगीर भाभा कौन थे? आ, वो परमाणु वैज्ञानिक थे। तो दो तरह से सवाल बन सकते हैं। हाल ही में मोहाली में किस मशहूर भारतीय वैज्ञानिक के नाम पर कैंसर हॉस्पिटल का अनावरण किया गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा? तो होमी जहांगीर भाभा आंसर हो जाएगा। या फिर उल्टा पूछ ले, होमी जहांगीर भाभा कैंसर हॉस्पिटल कहाँ स्थापित किया गया? मोहाली मोहाली में। तो ये भी हमें पता होना चाहिए। अगली जो न्यूज है दोस्तों वो समझते हैं के वी सुब्रमण्यम से। दोस्तों के बी के वी सुब्रमण्यम को आईएमएफ जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा संघ, उनमें भारत का कार्यकारी निदेशक बनाया गया है। भारत का कार्य भारत की तरफ से जो वहाँ वर्किंग डायरेक्टर होता है वो बनाया गया है के वी सुब्रमण्यम को। तो ये हमें कंटेंट पता होना चाहिए दोस्तों। आज के इस वीडियो में इतना ही। जैसा कि आप सभी को पता है कि आज से राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेलों का आयोजन हो रहा है, तो अगले चार पाँच दिन तक हम इन खेलों के आयोजन में व्यस्त रहेंगे। तो इस सप्ताह के जो डेली करंट अफेयर्स हैं वो आपको डेली लेवल पे नहीं मिलेंगे, लेकिन जब वीक आएगा, मतलब जो वीकेंड होगा, वीकेंड पे शनिवार को या रविवार को हम आपको उस पूरे सप्ताह का सार है इस सप्ताह सप्ताह में उपलब्ध करा देंगे। बाकी फिर से आपके डेली करंट अफेयर्स स्टार्ट हो जाएगा। इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को सुनने के लिए, देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।